नमस्कार दोस्तों, discovery study circle के यूट्यूब परिवार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमने यूपी पैट के लिए DI की क्लासेस शुरू की थी, एक क्लास हो चुकी है, DI की दूसरी क्लास आज हम कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, और यूपी पैट में ये आपको पता ही होगा कि 20 नंबर का आता है, 20 नंबर का। ठीक है, तो उसी को आगे कंटिन्यू करते हुए आज एक और क्लास DI से रिलेटेड। ठीक है, चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पिछली क्लास उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। एक नई क्लास के साथ एक बार फिर चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पढ़िए क्या दिया है। नीचे दिया गया दंड आलेख कुछ देशों की जन्म दरों को दर्शाता है। आलेख का अध्ययन कीजिए तथा निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये जो आलेख दिया हुआ है ये ये अलग-अलग देश के जन्म दर को प्रति हजार में, प्रति हजार में ये दर्शा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, ये चार पांच, इनको सोल्व करना है। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, किस देश की जन्म दर जर्मनी से 25% अधिक है? किस देश की जन्म दर जर्मनी से 25% अधिक है? 25% की फ्रैक्शन अगर मैं निकाल लूं तो क्या होगी, एक बटे चार, एक बटे चार। यदि जर्मनी, यदि जर्मनी की जन्म दर चार है तो जो दूसरा देश होगा जो इससे 25% अधिक होगा उसकी जन्म दर इससे एक अधिक, मतलब कि वो कितनी होगी, पांच। चार तो ये है और इसका 25% अधिक, एक अधिक पांच, वो होगी कितनी, पांच यूनिट। यदि जर्मनी की जन्म दर चार यूनिट है तो इससे 25% अधिक जनसंख्या वाला जो देश होगा उसकी जन्म दर पांच यूनिट होगी। कितनी होगी, पांच यूनिट। ठीक है दोस्तों, चलिए जर्मनी की जन्म दर कितनी है, सोलह, सोलह कितने यूनिट के बराबर है, चार यूनिट के, चार यूनिट के बराबर सोलह, तो एक यूनिट की वैल्यू चार, एक यूनिट की वैल्यू चार, और हमको निकालनी कितनी है, हमको निकालनी है पांच यूनिट की, हमको निकालनी है पांच यूनिट की, एक यूनिट की वैल्यू चार, तो पांच यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी, चार गुणा पांच बीस, बीस किसकी है? इंग्लैंड। स्वीडन पंद्रह, न्यूजीलैंड तीस, भारत तैंतीस और चीन चालीस। तो हमारा आंसर हो गया इंग्लैंड। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है ये बात समझ में आई होगी। क्या था? 25 परसेंट को फ्रैक्शन में तोड़ लिया, वन बाई फोर। अगर जर्मनी के चार यूनिट जन्म दर है तो उससे एक अधिक, एक अधिक कितने? पाँच, पाँच, पाँच यूनिट होगी उस देश की जिसकी जनसंख्या, जिसकी जन्म दर 25 प्रतिशत अधिक होगी, 25 प्रतिशत अधिक होगी। ठीक है दोस्तों, तो चार यूनिट की वैल्यू 16 थी तो पाँच यूनिट की वैल्यू होगी 20, चार चौके सोलह, चार और चार पंजे बीस। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में जन्म दर इंग्लैंड की जन्म दर की कितने प्रतिशत है? भारत में जो जन्म दर है वो इंग्लैंड की जन्म दर का कितना प्रतिशत है? भारत की जन्म दर इंग्लैंड के जन्म दर का कितने प्रतिशत है? भारत की जन्म दर कितनी है? तैतीस, और इंग्लैंड की कितनी है? बीस। कंपेयर किससे कर रहा है, तुलना किससे कर रहा है? इंग्लैंड से। तो बटे में जिससे कंपेयर करेंगे वो गुना सौ, प्रतिशत निकालने के लिए मल्टीप्लाई हंड्रेड। ठीक है, बीस से ये गया पाँच बार और तैंतीस पाँच, तैंतीस पंजे एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, आंसर आ गया डी। ठीक है, भारत की जन्म दर इंग्लैंड की जन्म दर की कितने प्रतिशत है? भारत की जन्म दर तैंतीस, इंग्लैंड की बीस, तो तैंतीस जो है वो बीस का कितने प्रतिशत है? तैंतीस बीस का कितने प्रतिशत है? ठीक है दोस्तों, एक सौ पैंसठ प्रतिशत। उम्मीद है समझ में आया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। भाई ऐसे नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जन्म दर का स्वीडन की जन्म दर से क्या अनुपात है? भारत की जन्म दर और स्वीडन की जन्म दर का अनुपात, इंडिया और स्वीडन।
स्वीडन, ठीक है। इंडिया की कितनी है? थर्टी थ्री और स्वीडन की कितनी है? पंद्रह। तो तैतीस अनुपात पंद्रह, तैतीस अनुपात पंद्रह, तीन से कट रहा है, तीन पंजे पंद्रह और तीन से गया ग्यारह बार, तो रेशो आ गया ग्यारह अनुपात पाँच। रेशो क्या आ गया? ग्यारह अनुपात पाँच, ग्यारह अनुपात पाँच। भारत का ग्यारह, स्वीडन का पाँच, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इंग्लैंड की जन्म दर न्यूजीलैंड की जन्म दर से कितने प्रतिशत कम है? इंग्लैंड की जन्म दर न्यूजीलैंड की जन्म दर से कितने प्रतिशत कम है? इंग्लैंड की जन्म दर कितनी है? बीस। इंग्लैंड की जन्म दर होगी बीस और न्यूजीलैंड की कितनी है? न्यूजीलैंड की हो गई तीस। न्यूजीलैंड की होगी, न्यूजीलैंड की हो गई तीस। इसने कहा है कि इंग्लैंड की जन्म दर न्यूजीलैंड से कितने प्रतिशत कम है? कितनी कम है? कितनी कम है? दस। दोनों का अंतर कितना है? दस। ठीक, मैंने कल बताया था अगर प्रतिशत में आप कमी प्रतिशत निकालते हो तो बटे में क्या होगी? बड़ी संख्या, या फिर तुलना किससे कर रहे हो? तुलना किससे कर रहे हैं हम? न्यूजीलैंड से। तुलना किससे कर रहे हैं? न्यूजीलैंड से। तो बटे में न्यूजीलैंड की जन्म दर इंटू हंड्रेड, एक बटे तीन, एक बटे तीन अगर फ्रैक्शन है तो उसकी जो परसेंटेज वैल्यू होती है वो होती है तैंतीस सही एक बटे तीन, या फिर यहाँ से करोगे तो सौ बटे तीन करोगे तो तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत आंसर। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है ये समझ में आया होगा आपके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट।
चलो भाई, एक और ये है पाई, पाई चार्ट, पाई चार्ट, इससे भी क्वेश्चन आते हैं। इसमें दो टाइप के क्वेश्चन होंगे, या तो यहाँ पे प्रतिशत में दिया होगा या फिर एंगल डिग्री, डिग्री में, जैसे 10 डिग्री, 20 डिग्री, 30 डिग्री ऐसे दिया होगा, ठीक है। तो दोनों ही टाइप के क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है। चलिए चलिए इस क्वेश्चन को देखिए। एक प्रकाशक द्वारा एक पुस्तक छापने पर विभिन्न मदों में किए गए खर्च का ब्यौरा नीचे दिए गए पाई चार्ट में दिया गया है। इसका भली भांति अध्ययन करके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसका अध्ययन करो और इन क्वेश्चंस का आंसर दो, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन। अध्ययन में क्या है, कागज का मूल्य 35%, छपाई 18%, रॉयल्टी 17%, जिल, जिल्दसाजी 15%, विविध खर्च 5%, विज्ञापन 10%। ठीक है दोस्तों, चलिए अब इनसे रिलेटेड क्वेश्चन करने हैं। क्वेश्चन क्या है, जिल्दसाजी का खर्च कागज के मूल्य का कितना प्रतिशत है। कागज का मूल्य कितना था, 35। कागज का मूल्य कितना था, 35। और जिल्दसाजी का खर्च कितना है, 15। जिल्दसाजी का खर्च कितना है, 15। तो ये कहा है इसने क्वेश्चन में कि जिल्दसाजी का खर्च कागज के मूल्य का कितने प्रतिशत है। तो कहा है कि 15 जो है वो 35 का कितने प्रतिशत है। 15 35 का कितने प्रतिशत है, 15 35 का कितने प्रतिशत है। पांच तिये, पांच तिये पंद्रह और पांच सते पैंतीस, तीन सौ बटे सात, तीन सौ बटे सात, सात चौक अट्ठाईस, दो सात तिये इक्कीस, approx forty three percent, approx forty three percent, approx forty three percent, तितालीस प्रतिशत के लगभग, ठीक है। वो पॉइंट में होगा, पॉइंट में जब इसने नहीं दिया तो पॉइंट में मत करो, ठीक है। दशमलव में नहीं दिया आंसर तो इसको पूरा पूरा 43% हो गया, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? रॉयल्टी के संगत केंद्रीय कोण विज्ञापन के संगत केंद्रीय कोण से कितना अधिक है? देखो यहाँ पे प्रतिशत में दिया है, यहाँ पे जो वैल्यू दी है वो प्रतिशत में दी है। अब पूछ रहा है एंगल में, डिग्री में, डिग्री में एंगल, एंगल पूछा है कितना होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए रॉयल्टी के संगत केंद्रीय कोण, रॉयल्टी कितना है? सत्रह प्रतिशत, और विज्ञापन के संगत केंद्रीय कोण से कितना अधिक है? विज्ञापन कितना है? दस प्रतिशत, रॉयल्टी कितनी है? सत्रह प्रतिशत। इन दोनों का अंतर कितना हो गया? अंतर हो गया सात प्रतिशत, सत्रह और दस का अंतर हो गया सात प्रतिशत। यही कहा ना, कितना अधिक है, अधिक से मतलब ये जो सत्रह है ये दस से कितना अधिक है? सात प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, लेकिन अब यहाँ पे तो हमें दिया हुआ है परसेंटेज में वैल्यू, परसेंटेज में वैल्यू है, और पूछ रहा है ये डिग्री में, डिग्री में सभी वैल्यू डिग्री में दी हुई है। ठीक है, तो इसको परसेंटेज से डिग्री में कन्वर्ट कैसे करेंगे ये देखो। टोटल कितने प्रतिशत हुआ ये? पैंतीस और दस पैंतालीस, पैंतालीस और पांच पचास, पचास और सत्रह और अट्ठारह पैंतीस, पैंतीस और पंद्रह पचास, पचास ये पचास वो सौ, टोटल हो गया सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत टोटल हो गया सौ प्रतिशत। और सौ प्रतिशत की अगर मैं डिग्री में वैल्यू देखूं तो किसी भी गोले में जो ये एंगल होता है, ये, ये पूरा कितना होता है? तीन सौ साठ डिग्री, तीन सौ साठ डिग्री का होता है, ये आप लोगों को पता होगा। ठीक है, ये होता है तीन सौ साठ डिग्री। गोले के अंदर का जो ये एंगल होता है वो होता है तीन सौ साठ डिग्री। ठीक है, तो सौ प्रतिशत को मैं तीन सौ साठ डिग्री के इक्वल कर सकता हूं। चलिए, तो एक प्रतिशत कितने के इक्वल हो गया? तीन सौ साठ बटे सौ, मतलब कि थ्री पॉइंट सिक्स डिग्री। एक प्रतिशत की वैल्यू होगी three point six degree, three point six degree, तीन पॉइंट छह डिग्री। एक प्रतिशत की वैल्यू, एक प्रतिशत की वैल्यू तीन पॉइंट छह डिग्री है। पूछा कितना है? सात प्रतिशत, दोनों के अंतर पूछा है। तो एक प्रतिशत की वैल्यू तीन पॉइंट छह, तो सात प्रतिशत की वैल्यू तीन पॉइंट छह इंटू सात सात छंग बयालीस, चार, सात इक्कीस और चार पच्चीस पच्चीस पॉइंट दो डिग्री। आंसर हो गया पच्चीस पॉइंट दो डिग्री, आंसर सी। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है बात समझ में आई होगी। हंड्रेड परसेंट तीन सौ साठ डिग्री के इक्वल होगा, एक प्रतिशत तीन सौ साठ बटे सौ अगर मैं करूँ तो तीन पॉइंट छह डिग्री एक प्रतिशत की वैल्यू। और इसने पूछी है सात प्रतिशत की वैल्यू, वो कैसे कि इन दोनों का अंतर पूछा था रॉयल्टी और विज्ञापन का। रॉयल्टी और विज्ञापन में अंतर, या फिर मैं बोल दूं कि रॉयल्टी कितनी ज्यादा है विज्ञापन से, तो वो कितनी है सात प्रतिशत ज्यादा। जब एक प्रतिशत की वैल्यू तीन पॉइंट छह डिग्री है तो सात प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी पच्चीस पॉइंट दो डिग्री। ठीक है, उम्मीद है यहां तक समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि छपाई का खर्च तीस हजार छह सौ रुपये हो, यदि छपाई का खर्च तीस हजार छह सौ रुपये, कितने तीस हजार छह सौ, और परसेंटेज कितनी है छपाई की अट्ठारह परसेंट, अट्ठारह प्रतिशत, अट्ठारह प्रतिशत की वैल्यू दी है इसने तीस हजार छह सौ, तो कितनी रॉयल्टी दी गई, तो रॉयल्टी की पूछी है। अट्ठारह प्रतिशत की वैल्यू, अट्ठारह प्रतिशत की वैल्यू तीस हजार छह सौ और सत्रह प्रतिशत पूछी है, रॉयल्टी कितनी है सत्रह प्रतिशत, तो अट्ठारह प्रतिशत की तो हो गई तीस हजार छह सौ, तो सत्रह प्रतिशत की पूछी है। ठीक है, यहां से मैं अगर एक प्रतिशत की वैल्यू निकाल लूं, इसकी एक प्रतिशत की वैल्यू, तो वो इसमें से कम कर दो, या फिर ऐसे कर लो, सत्रह प्रतिशत पूछी है ना, तो एक प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी तीस हजार छह सौ बटे अट्ठारह हो गई, तीस हजार छह सौ बटे अट्ठारह, पूछी कितनी है सत्रह प्रतिशत, तो एक प्रतिशत की वैल्यू तीस हजार छह सौ बटे अट्ठारह और सत्रह कितनी हो जाएगी गुणा सत्रह, अठारह से काट लो, अठारह एकम अठारह और बच गए बारह और अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, ये कितना हो गया सत्रह इंटू सत्रह, ये सत्रह सौ है। ठीक है, सत्रह इंटू सत्रह कितना हुआ टू एट्टी नाइन और दो जीरो, दो सौ नवासी अट्ठाईस हजार नौ सौ, अट्ठाईस हजार नौ सौ। ठीक है दोस्तों, अट्ठारह प्रतिशत की वैल्यू तीस हजार छह सौ, एक प्रतिशत तीस हजार छह सौ बटे अट्ठारह करेंगे और सत्रह प्रतिशत की वैल्यू हमको निकालनी है, रॉयल्टी की वैल्यू हमको निकालनी है। तो रॉयल्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी? रॉयल्टी की वैल्यू हो जाएगी सत्रह प्रतिशत, सत्रह प्रतिशत की वैल्यू एक प्रतिशत तीस हजार छह सौ बटे अट्ठारह गुणे सत्रह, सत्रह की सत्रह में मल्टीप्लाई करेंगे टू एट्टी नाइन और दो ये जीरो है तो सत्रह सौ, ये हो गया अट्ठाईस हजार नौ सौ, अट्ठाईस हजार नौ सौ रुपये। ठीक है, अट्ठाईस हजार नौ सौ रुपये। तो रॉयल्टी पे कितना खर्च किया उसने? अट्ठाईस हजार नौ सौ रुपये। ठीक है, उम्मीद है ये क्वेश्चन समझ में आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है जिल्द साजी के संगत केंद्रीय कोण कितना होगा? जिल्द साजी का संगत कोण पूछा है, जिल्द साजी का संगत कोण पूछा है। ठीक है दोस्तों, मैंने अभी एक प्रतिशत की वैल्यू डिग्री में निकाल ली थी, वो आई थी 3.6 डिग्री, 3.6 डिग्री, तीन दशमलव छह डिग्री, तीन दशमलव छह डिग्री आई थी एक प्रतिशत की वैल्यू। और जिल्द साजी कितनी है? पंद्रह प्रतिशत। तो एक प्रतिशत की वैल्यू यदि तीन पॉइंट छह डिग्री है तो पंद्रह प्रतिशत की वैल्यू क्या होगी? तीन पॉइंट छह इंटू पंद्रह, पंद्रह छह नब्बे और पंद्रह तीन पैंतालीस और नौ चौवन, चौवन डिग्री हो गया आंसर। आंसर क्या हो गया? चौवन डिग्री। ठीक है दोस्तों, एक प्रतिशत की वैल्यू निकाल ली थी अभी भाई, सौ प्रतिशत तीन सौ साठ के इक्वल है, तीन सौ साठ डिग्री के इक्वल है, तो एक प्रतिशत हो गया 3.6 डिग्री, 3.6 डिग्री और पंद्रह प्रतिशत जिलसाजी पर खर्च कर रहे हो तो पंद्रह प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी डिग्री में? चौवन डिग्री, 54 डिग्री। ठीक है, चलिए ऑप्शन बी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि विविध खर्च छह हजार हो, विविध खर्च छह हजार हो, विविध खर्च यहाँ कितना है? पांच प्रतिशत, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पांच प्रतिशत, वैल्यू कितनी दी है पांच प्रतिशत की? छह हजार। पांच प्रतिशत की वैल्यू कितनी दी है? छह हजार। पांच प्रतिशत की वैल्यू छह हजार। एक प्रतिशत की वैल्यू कितनी हो गई?
बारह सौ, पाँच से छह हज़ार कट गया, बारह बार साठ कट गया बारह बार और दो ज़ीरो तो बारह सौ होगी, बारह पंजे साठ, एक प्रतिशत की वैल्यू होगी बारह सौ। अब पूछा क्या है, रॉयल्टी पर खर्च विज्ञापन खर्च से कितना अधिक है? विज्ञापन खर्च से कितना अधिक है? विज्ञापन पर कितना खर्च कर रहा है वो? दस प्रतिशत। रॉयल्टी पर कितना खर्च कर रहा है? सत्रह प्रतिशत। तो ये कितना अधिक है? सत्रह माइनस दस, सात प्रतिशत। सात प्रतिशत अधिक है। एक प्रतिशत की वैल्यू बारह सौ, तो सात प्रतिशत की वैल्यू क्या हो जाएगी? बारह सौ इंटू सात, आठ हजार चार सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, आठ हजार चार सौ रुपये। ठीक है, उम्मीद है यहाँ तक समझ में आया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एक पाई चार्ट और करते हैं। एक प्रकाशक द्वारा, पढ़िए, एक प्रकाशक द्वारा एक पुस्तक छापने पर विभिन्न मदों में किए गए खर्च का ब्यौरा नीचे दिए गए, नीचे दिया गया है। इसका भली भांति अध्ययन करके निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर, उत्तर दीजिए। कागज का मूल्य कितना है? पैंतीस प्रतिशत। कागज पे दिया गया है पैंतीस प्रतिशत। ये पैंतीस है, ये दस है, विज्ञापन पर दस, विविध, ये सेम क्वेश्चन आ गया। ये तो सेम ही क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों कोई नहीं, ये क्वेश्चन तो करा दिया। चलिए दोस्तों आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। कल की क्लास में पाई चार्ट से और DI से रिलेटेड और भी क्वेश्चन करेंगे, प्रीवियस ईयर भी करेंगे, पीयर प्रीवियस ईयर भी करने की कोशिश करेंगे। कोशिश क्या करेंगे, कल एक वीडियो में प्रीवियस ईयर की बनाएँगे। ठीक है दोस्तों, चलिए जय हिंद, जय भारत।